दोस्तों, पचहत्तर सालों से kolkata की पहचान रहा Howrah Bridge सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में फेमस है। यह एक ऐतिहासिक bridge है जो द्वितीय विश्व युद्ध का भी गवाह रहा। जैसा कि नाम से ही पता चलता है, यह bridge kolkata से howrah को जोड़ती है। kolkata और howrah को जोड़ने वाला यह bridge अपने आप में काफी अनोखा है। इस bridge जैसे अनोखे bridge आपको संसार भर में केवल गिने चुने ही देखने को मिलेंगे। तभी तो अगर किसी को kolkata का दर्शन करना हो तो उसे सबसे पहले Howrah Bridge के दर्शन कराए जाते हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर ऐसा क्या है Howrah Bridge में जो इसे इतना अनोखा माना जाता है कि उस bridge को देखकर बड़े बड़े इंजीनियर भी हैरान रह जाते हैं? दोस्तों, अगर आप भी kolkata के Howrah Bridge के रहस्य को जानना चाहते हैं तो बने रहिए हमारी आज की इस वीडियो के साथ अंत तक। दोस्तों, Howrah Bridge जैसा कि आप सब जानते ही होंगे, ये kolkata और howrah के बीच बहने वाली हुगली नदी पर बना हुआ है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हुगली नदी पर पहले कोई भी bridge नहीं हुआ करता था। उन्नीसवीं सदी के आखिरी दशकों में ब्रिटिश india सरकार ने लोगों के आवागमन के लिए हुगली नदी पर एक पुल निर्माण की योजना बनाई, जिसके लिए साल अठारह सौ इकहत्तर में Howrah Bridge एक्ट भी पास किया गया और फिर साल अठारह सौ चौहत्तर में हुगली नदी के ऊपर बाईस लाख रुपए लागत से एक पीपे का पुल तैयार किया गया, जिसकी लंबाई एक हजार आठ सौ अट्ठाईस फीट और चौड़ाई बासठ फीट थी। यह पुल उतना स्ट्रांग तो नहीं था, लेकिन किसी तरह काम चल रहा था। फिर आया साल उन्नीस सौ छह का दौर, जब howrah स्टेशन बनकर तैयार हुआ, जिसके बाद से इस पुल पर लोगों की आवाजाही बढ़ गई। लोगों को किसी प्रकार का खतरा ना हो इसलिए इस पुल को हटाकर यहां एक फ्लोटिंग पुल बनाने का डिसीजन लिया गया। लेकिन फ्लोटिंग पुल बनाने का काम शुरू होता इससे पहले ही वर्ल्ड वॉर छिड़ गया, जिससे फ्लोटिंग पुल बनाने का काम रुक गया। वर्ल्ड वार जब तक रहा पुल निर्माण का काम रुका रहा और फिर वर्ल्ड वार के बाद साल उन्नीस सौ बाईस में न्यू Howrah Bridge कमीशन का गठन किया गया। Bridge तैयार करने के लिए टेंडर भी जारी किया गया। Howrah Bridge बनाने के इस टेंडर को हासिल करने के लिए बहुत सारी कंपनियों ने ट्राई किया, लेकिन bridge बनाने का tender the Braithwaite Bourne and Jessop construction company को दिया गया। टेंडर देने के साथ ही अंग्रेजों ने यहां सख्त इंस्ट्रक्शन दे दिया कि bridge के नीचे अनगिनत खंभे नहीं होने चाहिए, ताकि bridge के नीचे से निकलने वाले नावों को किसी प्रकार की तकलीफ ना हो। अब bridge का डिजाइन तैयार किया गया, लेकिन इसे लेकर इंजीनियर्स काफी ज्यादा डरे हुए थे, क्योंकि बिना खंभे का bridge बनाना एक चुनौती भरा काम था। Howrah Bridge के जिस डिजाइन को तैयार किया गया था उसमें केवल चार खंभे बनाने की बात कही गई और इन खंभों को bridge के दोनों सिरों पर लगाया जाना तय किया गया। दोस्तों, यही वजह है कि पूरा Howrah Bridge नदी के दोनों किनारों पर बने हुए दो सौ अस्सी फीट ऊंचे दो खंभों पर टिका हुआ है। आपको जानकर हैरानी होगी कि bridge के दोनों खंभों के बीच की दूरी पंद्रह सौ फीट है, लेकिन फिर भी Howrah Bridge सालों से मजबूती के साथ खड़ा है और यही इस bridge को सबसे ज्यादा अनोखा बनाता है। इस bridge की मजबूती के पीछे इसके निर्माण में इस्तेमाल होने वाली बेस्ट क्वालिटी के मटेरियल्स हैं। इस bridge को बनाने के लिए छब्बीस दशमलव पांच हजार टन स्टील का इस्तेमाल हुआ। दोस्तों, यहाँ आप में से बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि आज से सौ साल पहले क्या इतनी ज्यादा स्टील इकट्ठा कर पाना पॉसिबल था? तो बता दें कि यह पॉसिबल तो नहीं था, लेकिन इम्पॉसिबल काम को पॉसिबल करके दिखाया देश में स्टील बनाने वाली इकलौती सबसे बड़ी कंपनी टाटा स्टील ने। पुल के निर्माण के लिए तेईस दशमलव पांच हजार टन स्टील की सप्लाई अकेले टाटा स्टील कंपनी ने की थी। ऐसे में यह कहना हरगिज गलत नहीं होगा कि अगर Howrah Bridge आज खड़ा है तो इसके पीछे कहीं ना कहीं टाटा स्टील कंपनी का हाथ है। वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस पुल के निर्माण के लिए जिन स्टील प्लेटों का इस्तेमाल किया गया था उन्हें जोड़ने के लिए नट बोल्ट की जगह धातु से बनी कीलों का इस्तेमाल किया गया है, ताकि पुल की मजबूती में कोई कमी ना आ पाए और यह सालों साल ऐसे ही मजबूती के साथ खड़ा रहे। आपको यह भी जान लेना चाहिए कि इस bridge के बनने के बाद इस पर से ट्राम भी गुजर चुकी है। Howrah Bridge को बनाकर तैयार करने में कुल ढाई करोड़ रुपए की लागत आई थी। Bridge की लंबाई एक हजार पांच सौ अट्ठाईस फीट जबकि चौड़ाई बासठ फीट है। दोस्तों, जब Howrah Bridge बनकर तैयार हुआ तो Howrah Bridge अपनी तरह का तीसरा सबसे लंबा bridge बन गया। उसे देखने के लिए देश विदेश से लोग आया करते थे। दोस्तों, आज भले ही Howrah Bridge की पॉपुलैरिटी पहले से कम हो गई है, लेकिन एक समय था जब लोग kolkata जाते थे तो बिना Howrah Bridge के दर्शन किए हुए वापस नहीं आते थे। दोस्तों, क्या आपको पता है कि Howrah Bridge से जुड़े कुछ रोचक तथ्य भी सामने आए जिन्हें सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि Howrah Bridge दुनिया का एकमात्र ऐसा bridge है जिसका आज तक उद्घाटन नहीं हो पाया है और यह बिना उद्घाटन के ही चल रहा है। दरअसल जब यह bridge बनकर तैयार हुआ था उस समय सेकेंड वर्ल्ड वार पूरे चरम पर था। चारों तरफ खून की नदियां बह रही थी, हर तरफ तबाही का मंजर था। इसलिए ऐसे समय में बिना किसी उद्घाटन समारोह के ही Howrah Bridge को चालू कर दिया गया। दोस्तों, Howrah Bridge एक ऐतिहासिक bridge है जिसने द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान बमबारी झेली तो वहीं स्वाधीनता आंदोलनों और बंगाल के भयावह अकाल को भी देखा। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि आज हम जिसे Howrah Bridge कहते हैं उसका रियल नेम रविंद्र सेतु है। दरअसल kolkata और howrah को जोड़ने वाला ये bridge जब बनकर तैयार हुआ उस समय इसका नाम न्यू Howrah Bridge रखा गया, लेकिन चौदह जून उन्नीस सौ पैंसठ को गुरु रविंद्रनाथ टैगोर के नाम पर इसका नाम रविंद्र सेतु कर दिया गया। इसका नाम तो बदल गया, लेकिन लोग के बीच आज भी यह Howrah Bridge के नाम से ही फेमस है। दोस्तों, इसके अलावा Howrah Bridge को लेकर एक और रोचक तथ्य है जो लोगों के बीच फेमस है, वो ये है कि Howrah Bridge की कोई चाबी है जिसे अभी तक ब्रिटेन ने भारत को नहीं दिया है।
इस चाबी का पूरा माजरा जानकर आप भी दंग रह जाएंगे। दरअसल इस चाबी को लेकर लोगों का कहना है कि इस चाबी की मदद से बड़े बड़े समुद्री जहाजों के आवागमन के लिए bridge को बीच से खोला जा सकता है। यानी आप कह सकते हैं कि ब्रिटिशर्स ने इस bridge को बेहद ही एडवांस तकनीक से तैयार किया था और शायद यही वजह है कि ब्रिटिशर ने इस bridge के नीचे बीचों बीच कोई Pillar नहीं लगाया। वैसे दोस्तों, इस बात में कितनी सच्चाई है इस बात का खुलासा तो अब तक नहीं हुआ है, लेकिन अगर तथ्यों को देखा जाए तो बात कहीं ना कहीं सच साबित होती है। दोस्तों, अगर मौजूदा समय में bridge की हालत के बारे में बात की जाए तो आपको जानकर दुख होगा कि छब्बीस हजार टन स्टील से बना kolkata का Howrah Bridge अब खतरे में है। इस पुल को लेकर इंजीनियर्स का कहना है कि इसके खंभों को अब जंग लगने लगा है। एक दिन में एक लाख से अधिक गाड़ियों को अपने ऊपर से गुजारने की ताकत रखने वाले इस पुल के लिए खतरा बन गया है पान। जी हां, दरअसल kolkata के लोग पान खाने के शौकीन होते हैं, जिस वजह से इस पुल से रोजाना लाखों लोग पान चबाते हुए गुजरते हैं और इस bridge पर थूकते हुए निकल जाते हैं। इससे न केवल bridge गंदा होता है बल्कि bridge धीरे धीरे खराब हो रहा है। इंजीनियर्स ने तो यह भी कह दिया है कि जिन खंभों पर पुल टिका हुआ है उनमें से कुछ के आधार की मोटाई तो पिछले कुछ सालों में आधी रह गई है। दोस्तों, आप यहां अंदाजा लगा सकते हैं कि अगर लोग अभी भी नहीं संभले तो वो दिन दूर नहीं जब हम Howrah Bridge को खो देंगे। इसके अलावा दो हज़ार पाँच की एक घटना ने भी इस पुल को काफी ज्यादा क्षति पहुंचाई। दरअसल उस समय एक कार्गो शिप इस पुल के नीचे से गुजर रहा था। उस दौरान यह शिप वहां फंस गया और इस शिप को वहां से निकालने में पुल को काफी क्षति पहुंची थी। इंसानों के अलावा पक्षियों से भी इस bridge को काफी खतरा है। दरअसल पक्षी ने इस bridge को अपना बसेरा बनाया हुआ है। यह लगातार यहां पर गंदगी फैलाते रहते हैं, जिससे bridge को केमिकल लॉस हो रहा है। यही वजह है कि kolkata की सरकार हर साल bridge के ऊपर से पक्षियों की गंदगी को साफ करने के लिए पांच लाख रुपए खर्च करती है। समय समय पर इस bridge को जंग से बचाने के लिए इसे पेंट भी किया जाता है। इस पूरे bridge को पेंट करने में पाँच सौ लीटर पेंट की आवश्यकता होती है, जिसमें पूरे पैंसठ लाख रुपए खर्च होते हैं। यानी आप समझ सकते हैं कि इस पुल को सुरक्षित करने के लिए अच्छा खासा पैसा पानी की तरह बहाया जाता है। दोस्तों, हम तो आपसे यही कहेंगे कि अभी भी समय है, संभल जाओ और इस ऐतिहासिक bridge को बचा लो। यह bridge चाहे कितना भी मजबूत क्यों ना हो, लेकिन अगर हम इंसान इस पर इसी तरह से गंदगी फैलाते रहें तो वो दिन दूर नहीं जब यह जर्जर होकर टूट जाएगी। दोस्तों, इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। क्या आपने कभी Howrah Bridge के दर्शन किए हैं? इस ऐतिहासिक bridge को लेकर आपकी राय क्या है, कमेंट में जरूर बताइएगा। उम्मीद है आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक करें और इस तरह के और भी अमेजिंग एंड इंटरेस्टिंग वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.